नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? देखिए, बहुत दिनों से आपका एक सवाल बार बार आ रहा है बार बार आपकी इंक्वायरी आती है, सर RPF की तैयारी करें या CET की तैयारी करें? मैं आपको बता दूं, कई विद्यार्थी ये सवाल भी पूछते हैं, क्या सर RPF में CET लगेगा? देखिए, CET राजस्थान लेवल पे हो रहा है, जबकि रेलवे RPF जो है वो एक सेंट्रल गवर्नमेंट का एग्जाम है। दोनों एग्जाम की एजेंसी अलग अलग है। राजस्थान CET आरएसएमएसएसबी लेगा, जबकि जो रेलवे RPF है वो आरआरबी लेगा। अब आप समझिए इसके बारे में। सवाल ये आता है कि सर इन दोनों में अंतर क्या है? सर अंतर यही है कि ये जो एग्जाम है राजस्थान CET, ये आरएसएमएसएसबी राजस्थान के लिए होगा। CET यानी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, जब आप ये एग्जाम पास करेंगे तो आप राजस्थान में होने वाली पटवारी, ग्राम सेवक या और अन्य एग्जाम एलडीसी या आने वाली अपकमिंग एग्जाम्स में लाइक राजस्थान पुलिस कांस्टेबल या आरआईएसएफ, जो भी राजस्थान में एग्जाम्स होंगी उन सब में फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपका CET exam का स्कोर इंपॉर्टेंट है। आपको CET exam देना है, देना ही है, क्योंकि उस एग्जाम को दिए बिना आप पंद्रह गुना की लिस्ट में आ नहीं सकते, और उसमें नहीं आए तो आप किसी भी एग्जाम का फॉर्म भी नहीं भर पाएंगे। यानी राजस्थान CET का एग्जाम तो देना ही है। अब बात आती है सर क्या RPF की तैयारी हम साथ साथ कर सकते हैं? सर RPF जो है वो रेलवे एग्जाम लेगा, दोनों का सिलेबस अगर सेम है तो आप तैयारी करके एग्जाम में सिलेक्शन भी ले सकते हैं। CET exam देने के बाद में आपको और एग्जाम की तैयारी करनी है, लेकिन RPF एग्जाम देने के बाद में यदि आपका सिलेक्शन होता है तो फिजिकल और फिजिकल के तुरंत बाद में आपका क्या होगा, डीवी मेडिकल, यानी आपका सिलेक्शन हो सकता है। देखिए अगर मैं रेलवे RPF की बात करूं तो सबसे पहले क्या होगा दोस्तों, सबसे पहले इसमें लिखित परीक्षा होगी, ठीक है। लिखित परीक्षा के बाद में आपका फिजिकल टेस्ट होगा, उसके बाद में आपका साक्षात्कार नहीं होगा, इसमें दस्तावेज सत्यापन यानी आपका डीवी हो जाएगा, और डीवी के बाद में तो दोस्तों सिलेक्शन हो ही जाता है, ज्वाइनिंग लेटर आ ही जाता है। बड़ा सिंपल प्रोसेस है। लिखित परीक्षा दो यानी सीबीटी होगा, इसमें कंप्यूटर पे टेस्ट देना होगा, ठीक है, और शारीरिक दक्षता फिजिकल होगा इसमें। इसके बारे में डिटेल से मैं बात आपको पहले बता चुका हूं। देखिए सवाल आता है सर CET, सर CET की बात करें तो पहले लिखित परीक्षा देनी होगी, उस नई भर्ती के लिए परीक्षा में स्कोर आएगा आपका, उस स्कोर के आधार पे आपको पंद्रह गुना में आना पड़ेगा और उसके बाद में आपको फिर से तैयारी करनी पड़ेगी, ठीक है, अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी करनी पड़ेगी। और अगर राजस्थान पुलिस की आप तैयारी कर रहे हैं तो CET exam दो, पंद्रह गुना की लिस्ट में आना पड़ेगा और उसके बाद में आपको राजस्थान पुलिस की एग्जाम देकर फिजिकल की तैयारी करनी पड़ेगी और फिजिकल अगर पास होता है तब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। यानी CET केवल एक छटनी एग्जाम है जिसके बाद में आपको फिर से और भर्तियों की एग्जाम देनी है, क्योंकि जिन्होंने विद्यार्थियों ने पिछली बार CET का एग्जाम नहीं दिया था, इस बार वो एलडीसी हो या राजस्थान पुलिस हो, उन सब में फॉर्म भी नहीं भर पाए थे। बहुत सारे विद्यार्थियों की क्वेरी थी, बहुत सारे विद्यार्थी नाराज थे सरकार से कि सर CET दोबारा जल्दी कराई जाए। तो सर CET की एग्जाम नोटिफिकेशन जल्दी आने वाला है, CET का एग्जाम डेट फिक्स हो चुका है। रेलवे की अगर बात की जाए तो रेलवे का तो exam pattern, exam date, exam notification, form सब स्टार्ट है। आपको पता होना चाहिए 15 अप्रैल से, आपको पता होना चाहिए 15 अप्रैल से इसके फॉर्म स्टार्ट है। किसके? RPF के। किसके फॉर्म स्टार्ट है? RPF के। ये राजस्थान CET की बात मैं आपके सामने कर रहा हूं। राजस्थान CET की तैयारी के लिए क्या-क्या चाहिए? देखो, राजस्थान CET की तैयारी जब आप करते हैं, क्या आप उसके साथ में RPF की तैयारी कर सकते हैं? जी बिल्कुल। राजस्थान CET में आपको देखो इंग्लिश पढ़ना पड़ेगा, हिंदी पढ़ना पड़ेगा, गणित पढ़ना पड़ेगा, रीजनिंग पढ़ना पड़ेगा, राजस्थान जीके पढ़ना पड़ेगा, साथ में इंडिया जीके पढ़ना पड़ेगा। Rajasthan GK, India GK, English, Hindi, गणित, रीजनिंग, कंप्यूटर और साथ में करंट अफेयर भी आपको पढ़ना पड़ेगा, राजस्थान का भी और इंडिया का भी। ये सारे सब्जेक्ट जब आप पढ़ेंगे तब आपकी तैयारी मजबूत होगी। किसके लिए? CET के लिए। CET में चूंकि आप जानते हैं डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, अरे दोस्तों हाँ या ना? अब देखो, अगर मैं बात करता हूं आपकी RPF की, RPF में क्वेश्चन आएंगे सर 120, इसमें आएगी 35 नंबर की मैथ, ठीक है, 35 नंबर की रीजनिंग और 50 नंबर की करंट अफेयर और भारत की जीके यानी इंडिया जीके आएगी। अब सुनिए सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर मैं बात करता हूं CET की, यहां पर आप जो गणित पढ़ेंगे इसमें एडवांस मैथ भी आपको पढ़ना पड़ेगा, यानी क्षेत्रफल, आयतन, ज्यामिति, ये सब भी आपको पढ़ना पड़ेगा। पिछली बार तो आईआईटी तक की एग्जाम का क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, लेकिन आप ये बात देखिए, यहां RPF की अगर बात की जाए तो RPF में केवल और केवल अरिथमेटिक रहेगा, अंक गणित रहेगा, ये ध्यान रखना, केवल और केवल अंक गणित आपके पास रहेगा। रीजनिंग आसान होता है, जो सिलेबस CET का रीजनिंग का है वही सिलेबस रीजनिंग का आपका यहां पर है। यहां पर एक टॉपिक कम है, इनपुट आउटपुट वाला CET में आता है, यहां नहीं आता, तो यहां एक टॉपिक कम मिलेगा रीजनिंग में, ज्यादा नहीं है। RPF में गणित में CET से एक छोटा सिलेबस है, बारह टॉपिक ही है, ठीक है, पैंतीस क्वेश्चन भले ही आएंगे पर टॉपिक बारह ही है, वहां ज्यादा है। तो समझिए गणित पैंतीस क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग पैंतीस क्वेश्चन आएंगे और केवल और केवल इंडिया जीके। इंडिया जीके आपको CET में पढ़ना पड़ेगा, इंडिया जीके आपको RPF के लिए पढ़ना पड़ेगा। तो देखिए पूरा सार इसका निकल कर आता है, सर यदि हम CET की तैयारी करते हैं तो RPF की तैयारी अपने आप ही हो जाती है। अब तैयारी में टाइम कितना लगेगा, क्या सीन है, मैं बता देता हूं। देखो राजस्थान CET की अगर बात करते हैं तो इसका एग्जाम डेट फाइनल हो चुका है, ठीक है। राजस्थान CET का एग्जाम डेट सितंबर में है। राजस्थान CET का एग्जाम डेट कब है? सितंबर और अक्टूबर में। सितंबर अक्टूबर में राजस्थान CET का एग्जाम है। रेलवे RPF की बात की जाए तो आप ध्यान रखना इसका एग्जाम डेट कब है, क्योंकि एएलपी यानी लोको पायलट की एग्जाम और टेक्नीशियन की सितंबर में होगी, लंबी एग्जाम चलेंगी तो लगभग सितंबर अक्टूबर फिक्स मानिए। तो नवंबर दिसंबर में इसका एग्जाम होगा। नवंबर दिसंबर में जो है इसका एग्जाम होगा, किसका? RPF का। ये मान के चलिए, इससे पहले होने की संभावना नहीं है। तो नवंबर दिसंबर में यदि RPF का एग्जाम होता है, उससे पहले आपका CET कंप्लीट है। तो आप CET की तैयारी यदि करते हैं तो आप सबसे बड़ा फोकस करिए मैथ्स, रीजनिंग, इंडिया जीके पे। राजस्थान जीके रोहित सर आपको पढ़ा रहे हैं, तो आप कहीं भी कहीं भी पढ़ रहे हो तो राजस्थान जीके तो देखो आनी चाहिए, ये बात आप जरूरी जानते ही हैं। हिंदी इंग्लिश भी आप पढ़िए, आसान है, इंग्लिश में थोड़ी कमजोरी है तो आप क्लासेस लगाइए, तो आप अपनी तैयारी मजबूत कीजिए। लेकिन अगर आप इस तैयारी के दौरान अपनी मैथ्स और रीजनिंग पर पकड़ बनाते हैं तो आप ये मान के चलिए आपकी RPF की तैयारी इसके साथ साथ ही हो जाएगी। सिलेबस मैंने आपको बताया कुछ भी अलग नहीं है। तो जब आप तैयारी कर रहे हैं CET की तो आप ये मान के चलिए कि RPF की तैयारी भी उसके साथ साथ करनी है। अब करनी कैसे? जैसे मान लो मैथ्स में आपने कोई टॉपिक पढ़ा, परसेंटेज पढ़ा, या आप कोई और टॉपिक पढ़ते हैं, रेशो पढ़ते हैं, अनुपात समानुपात या समय कार्य, तो आप राजस्थान की जो एग्जाम्स है उनमें जो क्वेश्चंस आते हैं वो क्वेश्चंस तो करिए भाई, प्रैक्टिस के लिए वो क्वेश्चंस तो करिए, साथ में रेलवे एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कीजिए। तो उससे क्या होगा, आपका टॉपिक मजबूत होगा। अरे हाँ या ना, टॉपिक मजबूत होगा, रेलवे के सवाल भी कंप्लीट होंगे, CET के लिए भी आपकी तैयारी मजबूत होगी। नुकसान किसी बात का नहीं है, ठीक है। तो जब आप CET की तैयारी करते हैं तो ये मानिए कि आपकी RPF की तैयारी साथ-साथ हो रही है। बस थोड़ा मैथ रीजनिंग पर फोकस कीजिए, इंडिया जीके आपको बढ़िया करनी है, ठीक है, यानी आपको इंडियन पॉलिटी पढ़नी है, ज्योग्राफी पढ़नी है, करंट अफेयर अपना मजबूत रखिए, तो आपको CET exam के बाद में भी लगभग एक महीना आपको लगभग मिलने वाला है। किसके लिए? RPF के लिए, जिसमें आप केवल और केवल मैथ रीजनिंग की प्रैक्टिस करके अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकते हैं, ठीक है। तो बस ये क्वेरी है जो आपकी कि RPF की तैयारी करें या CET की, तो आप तैयारी CET की करिए, साथ में RPF के लिए क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। रेलवे में जिस जिस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं या पहले जिस प्रकार के क्वेश्चन आए हैं उनकी लगातार प्रैक्टिस करेंगे तो इधर देखो क्वेश्चंस का टाइप सेम है। मैथ्स में अगर परसेंटेज आता है तो इसका मतलब है परसेंटेज, चाहे वो रेलवे एग्जाम का क्वेश्चन हो, चाहे वो एसएससी का हो, चाहे CET का हो या राजस्थान के एग्जाम का हो, आपको परसेंटेज टॉपिक यदि आता है तो आपसे सारे सवाल होने चाहिए। समझ गए? तो इसका मतलब है कि आप अपनी तैयारी मजबूत करेंगे। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। धन्यवाद।